हेलो दोस्तों, Paramedical Study में आप लोग का स्वागत है। तो हम एक वीडियो और लेकर आ गए हैं Radiographic MCQ के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, the blood supply of lung tissue is. Question कह रहा है कि फेफड़े में ब्लड किसके द्वारा आता है, सप्लाई किया जाता है। तो ऑप्शंस है pulmonary veins, pulmonary artery, bronchial arteries या लोअर थोरेसिक एओर्टा। तो इसका सही आंसर होगा सी, ब्रोंकियल आर्टरी। नेक्स्ट है, oldest part of the cerebellum is. Oldest part of the cerebellum is. Cerebellum का सबसे पुराना पार्ट क्या कौन सा है इसमें निम्नलिखित में से, यही बताना है। तो ऑप्शंस है palaeocerebellum, archaeocerebellum, neocerebellum and lingula. तो इसका राइट आंसर आप लोग बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा आर्कियोसेरिबेलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dropped shoulder occurs due to paralysis of. Dropped shoulder occurs due to paralysis of. ये क्वेश्चन कह रहा है ड्रॉप्ड शोल्डर जो होता है वो किसके पैरालिसिस के कारण होता है। जैसे ड्रॉप्ड शोल्डर का मतलब आप लोग नहीं समझते होंगे, जैसे पुष्पा मूवी में पुष्पा का शोल्डर एक तरफ झुका था ना, तो वही ड्रॉप शोल्डर है। तो ड्रॉप शोल्डर किसके कारण होता है, इसमें से किसके कारण? तो जैसे ऑप्शन में है deltoid, trapezius, deltoid and teres minor and serratus anterior, ये सब मसल्स के नाम हैं। तो जो ये ट्रेपीजियस मसल है इसके पैरालिसिस के कारण ये ड्रॉप्ड शोल्डर होता है। ड्रॉप्ड शोल्डर आप लोग इमेज में देख लीजिए, इमेज में अभी दिखा देंगे हम मसल्स, ड्रॉप ट्रेपेजियस मसल्स कैसे होती है, कहाँ पे पाई जाती है। नेक्स्ट है, डेल नेक्स्ट क्वेश्चन है, first relay station of the pain is, first relay station of pain is, मतलब जो, जो दर्द होता है वो सबसे पहले कहाँ, उसका सिग्नल सबसे पहले कौन रिसीव करता है या कौन प्रसारित करता है? तो इसका है option spinal cord, medulla, pons या थैलेमस। तो इसका राइट आंसर होगा स्पाइनल कॉर्ड। दर्द का जो सिग्नल होता है पहले स्पाइनल कॉर्ड में जाता है, फिर स्पाइनल कॉर्ड उसको भेजती है अदर आगे की तरफ। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, heart pumps out blood to, जो हार्ट होता है वो ब्लड को पंप करता है, किस लिए करता है? तो इसमें ऑप्शंस दिया है प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू सेल, मतलब कोशिकाओं को न्यूट्रिशन देने के लिए। सेकंड है remove waste product from the body, मतलब शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के लिए। नेक्स्ट है maintain temperature of the body, शरीर का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। और नेक्स्ट है ऑल ऑफ the above, उपर्युक्त सभी। तो इसमें से कौन सा सही है? तो इसका सही आंसर होगा all of the above. Heart, heart blood को पंप इसलिए करता है कि वो, अ, प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू सेल, मतलब सभी कोशिकाओं को न्यूट्रिशन प्रोवाइड हो जाए। Remove waste product from the body, शरीर से जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो बाहर निकाला जाए। Maintain temperature of the body, और बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following regulates the fine control of the blood pressure? Which of the following regulates the fine control of blood pressure, मतलब इसमें से कौन सा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है? जैसे medulla, hypothalamus, mid brain या मीडियन एनी एमिनेंस। तो इसका राइट आंसर होगा मेड्यूला, ये बीपी को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, normal adults lungs weight is. Normal adults lungs weight is मतलब जो नॉर्मल एडल्ट होते हैं उनके फेफड़े का वेट कितना होता है। ऑप्शन है A hundred to two hundred gram, two hundred to three hundred gram and three hundred to four hundred gram and D five hundred to six hundred gram. तो इसका राइट आंसर होगा C, three hundred to four hundred gram. Next question है, hypoxemia does not depends on. Hypoxemia है जो होता है मतलब ऑक्सीजन की कमी, इसमें से किसके किससे मतलब संबंधित नहीं है। तो जैसे एफ आई ओ टू, जैसे एफ आई ओ टू कम होगा तो ऑक्सीजन कम हो जाएगा। एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड माने ऊंचाई पे जाएंगे तब पर भी ऑक्सीजन कम होगा। कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा तब पर भी ऑक्सीजन कम होगा। और ये हीमोग्लोबिन, ये इसका सही आंसर होगा। हीमोग्लोबिन से एनीमिया होता है, ये कम होगा तो एनीमिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, radiographer has got the following responsibilities. जो रेडियोग्राफर होते हैं उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है या क्या जिम्मेदारी होती है। नंबर एक, clinical responsibilities, clinical responsibilities, ethical responsibilities and legal responsibilities and last है ऑल ऑफ the above. तो इसमें से कौन सा सही होगा? क्लिनिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब कितना रेडिएशन देना है, एक्सपोजर कितना देना है और रेडिएशन से सुरक्षा, सब ये सब देखना है। एथिकल माने उनसे नियमतः बातचीत किया जाए और सारा कुछ नियम नियमानुसार होना चाहिए। लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी मीन्स है कि उनका जैसे कोई भी इंफॉर्मेशन है लीगल होना चाहिए और इंफॉर्मेशन को लीक नहीं करना चाहिए अननेसेसरी, मतलब जहाँ ज़रूरत हो वहीं उनकी इंफॉर्मेशन दी जाना चाहिए, अदर पर्सन को इन पेशेंट की इंफॉर्मेशन नहीं देना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ the above. ये सब रेडियोग्राफर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, clinical responsibilities, ethical responsibilities and legal responsibilities. Next question है, what quantity of radiation exposure to the reproductive organs is required to cause temporary sterility. What मतलब कितनी क्वांटिटी में रेडिएशन देने से जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो टेम्परेरी स्टेरिलाइट स्टेरिलिटी होता है, मतलब अनफर्टिलिटी हो जाएगी, फर्टिलिटी में कमी आ जाएगी। तो इसका राइट आंसर होगा two hundred rad, two hundred rad radiation देने पर अनफर्टिलिटी हो जाएगी। तो आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।